आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Lichen Planus के कारणों के बारे में। दुनिया भर में हम देखते हैं Lichen Planus के जो परसेंटेज है लोगों को ज्यादा वो हो रहा है, स्पेशली कोविड के बाद इसका परसेंटेज कहीं ना कहीं बढ़ते हुए हम देखते हैं। दुनिया भर में आज Lichen Planus लोगों को होता है और हार्डली you know किसी को पता होता है कि इसके कारण क्या है। सालों साल तक Lichen Planus चलते हैं और फाइनली एक चार पांच साल बाद कहीं ना कहीं ये डायग्नोस होता है कि ओके इसे Lichen Planus कहते हैं और ये हमारे इम्यून सिस्टम से है और ना कि हमारे स्किन से इसका कोई रिलेशन। सो Lichen Planus को कैसे डायग्नोस करें, इसके कारण को कैसे समझे, कारण को कैसे टाले, और अगर कारण आपके हुए है, अगर Lichen Planus है तो कौन से कारणों को बाहर निकाल के या निकालने के बाद हम देख सकते हैं Lichen Planus ठीक होते हुए। Lichen Planus एक बहुत ही सीरियस डिजीज है, हमें जानना चाहिए कि इसका उपचार आयुर्वेद द्वारा हम पूरी तरह से देखते हैं, क्या एफर्ट्स लेने पड़ते हैं, कितना समय जाता है। हम देखते हैं आज दुनिया भर में चाहे वो पीआरपी है यानी प्लेटलेट रिच प्लाज्मा, चाहे वो लेजर्स है, चाहे वो ट्राइएम्सिनोलोन हो, क्लोबेटासोल है, चाहे वो कोजिक एसिड्स हो, चाहे वो एचसीक्यू है, हर एक केस में हम देखते हैं, you know of course Jyovis में हर एक प्रकार का लेजर है, पर हम देखते हैं कि Lichen Planus के जड़ को ठीक करने के लिए क्या इंपॉर्टेंट है आज इस वीडियो में हम जानेंगे। पर कितने भी ये सारे प्रोसेसेस हो, कुछ हद तक आराम मिल सकता है, पर डिजीज या वो स्किन, वो डार्क पैचेस, वो लीजन्स वापस आने ही आने। हम देखते हैं सालों साल तक वो पैचेस रहते हैं, बढ़ते हैं, मल्टीप्लाई होते हैं। क्यों और किस तरह से आयुर्वेद अनुसार पेशेंट्स पूरी तरह से ठीक होते हैं, जानते हैं आज इस वीडियो में। नमस्ते everyone, welcome to Jyovis Hospital of Ayurveda and Aesthetic Centre, Mumbai. हम देखते हैं Lichen Planus का रिलेशन कहीं ना कहीं आयुर्वेद में चर्म कुष्ठ के अंडर बताया है आज से 5000 साल पहले। चर्म कुष्ठ में दी हुई चिकित्सा, चर्म कुष्ठ में दिया हुआ निदान, दिए हुए हेतु और दिए हुई चिकित्सा हम आज भी पेशेंट्स के ऊपर अप्लाई करते हैं और देखते हैं कि बेहतरीन फायदा पेशेंट को होता है इन द लॉन्ग रन। न सिर्फ टेम्पररी लीजन्स बैठते हैं पर जड़ से Lichen Planus खत्म होते हुए हम देखते हैं। किसी भी ट्रीटमेंट की शुरुआत करने से पहले हमें जानना चाहिए संक्षिप्त क्रिया योगे निदान परिवर्जन, क्या उसका निदान है, क्या उसके हेतु है, किस कारणों के वजह से ये रोग हुआ है। और स्पेशली Lichen Planus जैसे सीरियस डिजीज के बारे में हमें इसके कारण जानना तो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, because Lichen Planus ऐसे ही रिस्पॉन्ड नहीं करता जैसे सोरियासिस और एक्जिमा रिस्पॉन्ड करते हैं। एफर्ट्स लगते हैं, ऑफकोर्स पहले 15 दिन में, पहले फर्स्ट मंथ में हम चेंजेस देखते हैं, बट एफर्ट्स पेशेंट के साइड से, पेशेंस पेशेंट के साइड से काफी इंपॉर्टेंट है, काफी ज्यादा लगते हैं। सो, क्या कारण है उसके? Let's talk about the number one reason.
आज 50 से भी ज़्यादा देशों में जब हम पेशेंट्स के साथ बात करते हैं, कई हज़ारों पेशेंट्स पूरी तरह से Lichen Planus से ठीक हुए हैं। जब हम उनके साथ बात करते हैं हमें पता चलता है कि एक कारण जो Lichen Planus में ज़्यादा कॉमन है और न कि बाकी ऑटो इम्यून डिजीज में, तो क्या वो कारण है? तो वो है मेडिसिन टॉक्सिसिटी, या एक शरीर में बना हुआ गर्व विष, एक शरीर में बना हुआ टॉक्सिक सब्सटेंस। कई लोगों में हम देखते हैं कि एक इंसेक्ट बाइट हुआ था, एक you know box में हाथ डाला था and there was a insect bite, dog bite, malaria medicine, TB medicine, dengue medicine, COVID vaccine, COVID medicine, some or the other course of medicine, and then after 6 months, 3 months, 1 month, after a year, eruptions of lichen planus, lichenoid eruptions हम जरूर देखते हैं। हम देखते हैं कि पेशेंट्स कंप्लेन करते हैं कि कुछ डार्क डिस्कलरेशन था, मैंने एप्लीकेशन अप्लाई किया, चला गया और फिर वो वापस आ गया, बढ़ गया, हर साल वो बढ़ रहा है, और फाइनली किसी ने डायग्नोज किया कि ये Lichen Planus है। और Lichen Planus में हम ये कॉमनली देखते हैं, शुरुआत में डायग्नोज ही नहीं किया जाता। What is important over here कि चाहे वो Lichen Planus है, एक्जिमा है, सोरियासिस है, दवा तो जनरली पेशेंट्स को शुरुआत में या एंड में सेम ही दी जाती है। सालों साल बाद जब पता चलता है कि डिजीज वापस आना ही है, तब पेशेंट्स आयुर्वेद द्वारे you know आते हैं, सीरियसली फॉलो करते हैं और आयुर्वेद द्वारे पेशेंट्स पूरी तरह से ठीक होते हैं। पर जानना ही काफी इंपॉर्टेंट है कि इस टॉक्सिसिटी को जब तक हम नहीं निकालते, उपचार होना काफी कठिन है। जैसे एक आध Lichen Planus की वीडियो अगर आपने Jyovis की देखी है तो वहां पर दूषी विषारी के बारे में हमने बात की है कि दूषी विषारी नाम की जो दवा है, दूषी विषारी अगद, के क्या इंग्रेडिएंट्स है, किस तरह से उसके स्किन टॉक्सिसिटी पर उसका एक इम्पैक्ट है। सो दूषी विषारी, बिल्वादी, महातिक्त, ऐसे विषग्न द्रव्य, ऐसे गर्व विष और इस विष को बाहर निकालने वाली दवाइयां सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और तब जाके हम देखते हैं कि टॉक्सिसिटी कारण और टॉक्सिसिटी का solution. This is very important. Number one is toxicity के वजह से आगे लाइकेनॉइड इरप्शन। दूसरा कारण, दूसरा कारण यानी आप सभी को पता है, चिंतनाम च अति चिंतनात् रसवहिन्य दुष्यंती। ऑफ कोर्स एक्सेस स्ट्रेस से रसवह स्रोतस की दुष्टि होती है, आगे के धातु को पोषण नहीं मिल रहा। रस का स्थान कहाँ है? हृदय में, और मन का स्थान भी कहाँ है? हृदय में। सो बेचैनी, चिंता, वरी, स्ट्रेस एक्सेसिवली, और इस ये तो जनरल कॉज हो ही गया, बट अगर Lichen Planus या ऑटो इम्यून त्वचा विकार के बारे में हम बात करें कि क्यों हमारी इम्यून सिस्टम ही हमारी त्वचा को अटैक कर रही है, हम देखते हैं इमोशनल स्ट्रेस, कहीं ना कहीं डीप इनसाइड इमोशनल स्ट्रेस के वजह से इस प्रकार के लाइकेनॉइड पैचेस पेशेंट्स के ऊपर देखते हैं। पेशेंट्स बहुत इजीली you know बहुत आसानी से हमें बताते हैं कि यस, स्ट्रेस तो हमेशा से ही है, रहता ही है, पर ये छह महीने का you know ऐसे था कि I can't tell you, explain नहीं, it was a horrible time, it was a very painful you know period for us. And three months, six months, one year later lichenoid eruptions. हम देखते हैं 60 टू 70 या 70 to 80% toxicity in lichen planus, 20 to 40% as stress playing a bigger role and being the major cause for lichenoid eruptions. Toxicity का उपचार, जैसे मैं कहा, विषग्न द्रव्य का उपयोग करना, विरेचन द्वारे दोषों को बाहर निकालना, वमन द्वारे दोषों को बाहर निकालना, रक्तमोक्षण, विद्ध कर्म, अग्निकर्म द्वारे दोषों को शुद्ध करना, विशुद्ध द्रव्यों या विशुद्ध दोषों को बाहर निकालना, ये पहला point. Second very important part when it comes to stress, तो कहा जाता है कि आपको स्ट्रेस है तो ऐसा नहीं कि स्ट्रेस है तो उसका सोल्यूशन नहीं है। The solution for stress is the medhya dravyas explained in Ayurveda. Brahmi है, जटामासी है, शंखपुष्पी है, ये तो सिंपल द्रव्य हो गए। कई कॉम्बिनेशन जैसे उन्माद गज, स्मृति सागर, कल्याणक महाकल्याणक, सरस्वत, कई अनगिनत you know द्रव्यों या कॉम्बिनेशंस का उपचार। कॉमनली यूज सोलेसी मेड, सोलेसी med syrup, tablet syrup, commonly world wide आज डॉक्टर सोलेसी मेड का प्रयोग, इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। सो, कोई भी लक्षण है, कोई भी कारण है, उस अनुसार चिकित्सा करना काफी इंपॉर्टेंट है। सो, दूषी विष या गर्भ विष को बाहर निकालना एक बाजू में और इस स्ट्रेस को कम करना ताकि एक इम्यूनोमॉड्यूलेटरी एक्शन हम देखते हैं, यानी इम्यून सिस्टम हमारी स्किन का फ्रेंड बन चुका है। जहां इम्यून सिस्टम स्किन को अटैक कर रहा था, लीजन्स बढ़ रहे थे, now it has become friends with each other with these two kinds of actions. हम देखते हैं Lichen Planus पूरी तरह से ठीक होता हुआ पेशेंट्स का सिर्फ और सिर्फ आयुर्वेद द्वारे, बट Lichen Planus में एफर्ट्स पेशेंट्स के कंपेरेटिवली काफी ज्यादा लगते हैं। कई प्रकार के Lichen Planus है, जैसे कि hypertrophic lichen planus, lichen planopilaris, lichen sclerosus, oral, genital, और फिर आता है सबसे पेनफुल, सबसे पेनफुल Lichen Planus जहां पर कोई भी लक्षण नहीं है, बस स्किन डार्क होती जा रही है और पैचेस फैलते जा रहे हैं, और ये है Lichen Planus pigmentosus, जहां से बहुत ही मेहनत, दवाइयां इंटरनल एक्सटर्नल, एक्सटर्नल पत्र पोटली या षष्टिका शाली पिंड स्वेद, कई इंफॉर्मेशन के वीडियोस इस you know channel पर आपको मिलेंगे। करंज यानी Pongamia pinnata and its impact on lichen planus, we have spoken about it. हम किस तरह से सिंपल से सिंपल रेमेडीज इस वीडियो में बताए हुए जो पेशेंट्स ने फॉलो किए और पेशेंट्स ने देखा है कि उनका Lichen Planus कम हुआ है। Number one is efforts, number two is time to be given to cure the disease, to recover from the damage, ये काफी इंपॉर्टेंट है। दो कारण very important, toxicity, stress, solution explain in Ayurveda, panchakarma, षष्टिका शाली पिंड स्वेद, पूरी वीडियो का एक्सप्लेनेशन आप घर पे कैसे कर सकते हो, सभी चीजें वीडियो में एक्सप्लेन किए हैं। कोई भी डाउट्स, कोई भी क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। कारणों को समझिए और कारण के अनुसार चिकित्सा करिए, उन कारण को पहले अवॉइड करिए। Lichen Planus है तो फिर टॉक्सिन्स या मेडिसिन लेना अवॉइड it. Lichen Planus है तो continuing the stress it is pointless. आप प्रॉपर चिकित्सा लो, बट अगर कारणों पर काम नहीं करो, फिर से स्ट्रेस लेते हो, फिर से अगर दवाइयां लेते हो, there is going to be no change. Patients का कहना है कि स्ट्रेस को हम कैसे कंट्रोल करें। Now stress is directly equal to the number of hours you spend on the problem. आप पूरे दिन में जितना समय प्रॉब्लम को सोचते हुए या सोचते हुए गुजारते हो, that is equal to stress. So 24 घंटे में प्रॉब्लम के बारे में नहीं सोचना इज नो स्ट्रेस. सो जितना आप ये प्रैक्टिस करते हो of having no thoughts, of being conscious, being mindful, हम देखते हैं कि Lichen Planus ठीक हो रहा है। You know Bhagavad Gita में अर्जुन जो कि कृष्ण के फ्रेंड है, फाइटर है, जो कि बताते हैं कि मैं इस हवा को कंट्रोल कर सकता हूं पर मैं माइंड को कंट्रोल नहीं कर सकता। फिर गीता अनुसार कृष्ण जो भगवान है बताते हैं अर्जुना को कि मन को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। तो मैनेज करना स्ट्रेस को is the main line of treatment when it comes to lichen planus, and then one must go for the treatment. So कारण को जानना, कारण को निकालना। ये था आज का वीडियो। कोई डाउट्स, क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। Until next time, from Jyovis and the team, look impressive, be progressive.